शिव बाबा याद है ना? तेज आता जाएगा फिर दूसरे जनम में शरीर भी ऐसा तेजस्वी मिलेगा सर्विस करने की ताकत याद से आएगी याद बिगर आत्मा की बैटरी भर नहीं सकती जो याद में रहते हैं उन्हें बाप की मदद अवश्य मिलती है फिर बाबा ने कहा कई बच्चे भले समझा आते तो बहुत अच्छा हैं लेकिन योग इतना नहीं है अशरीरी बन बाप की याद में नहीं ठहर पाते फिर स्वदर्शन चक्रधारी बनने में फाइदा नहीं है कर्म करते भी तुम्हें विदेही रहने का अभ्यास करना है देखना है हम देह भान से कहां तक निकलते ज हम आत्मा भाई भाई है यह बहुत उंची द्रिस्टी है तुम बच्चों को अंततक यह पुरुशार्थ करना है ड्रामा की हर सीन को साक्शी होकर देखना है कभी किसी बात में हलचल में नहीं आना और नहीं कभी रोना है लास्ट में बाबा ने कहा मीठे बच्चे अब ग्यान योग में मजबूत होंगे उतना पक्के सोलिड होते जाएंगे रोज अपने से पूछो हमने कोई खराब काम तो नहीं किया किसके लिए अंदर विकारी ख्याला तो नहीं आए अपनी मस्ती में रहे या जर्मुई जग्मुई में टाइम गवाया अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्ताहर से बाबा ने कहा मेठे बच्चे विदेही बन बाप को याद करो स्वधर्म मेटी को तो ताकत मिलेगी खुशी और तंदरुस्ती रहेगी बैटरी फुल होती जाएगी प्रश्न ड्रामा की किस नोंद को जानने के कारण तुम बच्चे सदा अचल रहते हो उत्तर तुम जानते हो यह बॉमसादी जो बने हैं यह छूटने हैं जरूर विनाश होगा तब तो हमारी नई दुनिया आएगी यह ड्रामा की अनादी नोंद है मरना तो सब को है तुम्हें खुशी है कि हम यह पुराना शरीड छोड राजाई में जनम लेंगे तुम ड्रामा को साक्षी हो देखते हो इसमें हिलने की बात नहीं रोने की कोई दरकार नहीं ओम शान्ती बाप बैट बच्चों को समझाते हैं यह जो आदी सनातन देवी देवता धर्म था उसको हिंदू धर्म में क्यों लाया कारण निकालना जाहिए पहले तो आदी सनातन देवी देवता धर्म ही था फिर जब विकारी हुए तो अपने को देवता कहना सके तो अपने को आदी सनातन देवी देवता के बदले आदी सनातन हिंदु कह दिया है आदी सनातन अक्षर भी रखा है सिर्फ देवता बदली कर हिंदु रख दिया है उस समय इसलामी आये तो उन बाहर वालों ने आकर हिंदु धर्म नाम रख दिया पहले हिंदुस्तान नाम भी नहीं था, तो आदी सनातन हिंदु देवता धर्म वाले ही समझने चाहिए, वह अक्सर करके धर्मात्मा होते हैं, सभी सनातनी नहीं हैं, जो पीछे आए हैं, उनको आदी सनातनी नहीं कहेंगे, हिंदुओं में भी पीछे आने वाले होंगे, आदी सनातन हिंदूं को बताना जाहिए कि तुम्हारा आदी सनातन देवता धर्म था तुम ही सतो प्रधान आदी सनातन थे फिर पुनर जनम लेते लेते तमो प्रधान बने हो अब फिर याद की यात्रा से सतो प्रधान बनो उन्हों को यह दवाई अच्छी लगेगी बाबा सर्जन है ना जिन्हों को यह दवाई अच्छी लगती है उनको देनी चाहिए जो आधी सनातन देवी देवता धर्म के थे उन्हों को स्मृती दिलानी चाहिए जैसे तुम बच्चों को स्मृती आई है बाबने समझाया है कैसे तुम सतोप्रधान से तमोप्रधान बने हो अब फिर तमोप्रधान से सतोप्रधान बनना है तुम बच्चे सतोप्रधान बन रहे हो याद की यात्रा से जो आदी सनातन हिंदू होंगे वही असुल देवी देवता होंगे और वही देवताओं को पूजने वाले भी होंगे। उसमें भी जो शिव के या लक्ष्मी नारण, राधे कृष्ण, सीता राम आदी देवताओं के भक्त हैं, वह देवता घराने के हैं। अब स्मृती आई है, जो सूर्यवन्शी हैं, वही चंदरवन्शी बनते हैं। तो ऐसे ऐसे भक्तों को भूड़ना चाहिए। फॉर्म उनसे भराना है, जो समझने लिए आते हैं। जो भी आए, उनको लेसन तो शुरू से देंगे। पहली मुख्य बात है, जो बाप को नहीं जानते, तो उनको समझाना पड़ता है। तुम अपने बड़े बाप को नहीं जानते हो। तुम असल में पारलोकिक बाप के हो। यहां आकर लोकिक के बने हो। तुम अपने पारलोकिक बाप को भूल जाते हो। बेहद का बाप है ही स्वर्ग का रचाईता वहां यह अनेक धर्म होते नहीं तो फॉर्म जो भरते हैं उस पर ही सारा मदार होना चाहिए कोई बच्चे भल समझाते बहुत अच्छा हैं परंतु योग है नहीं अशरीरी बन बाप को याद करें वह है नहीं याद में ठहर नहीं सकते भल समझते ह हम अच्छा समझाते हैं मुजियम आदी भी खोलते हैं परंतु याद बहुत कम है अपने को आत्मा समझ बाप को याद करते रहें इसमें ही मेहनत है बाप वार्निंग देते हैं ऐसे मत समझो कि हम तो बहुत अच्छा कर सकते हैं परंतु इस से फाइदा क्या चलो स्वदर् प्रविस करने की ताकत नहीं याद बिगर आत्मा में ताकत कहां से आएगी बैटरी कैसे भरे चलते चलते खड़ी हो जाएगी ताकत नहीं रहेगी कहा जाता है religion is might आत्मा स्वधर्म में ताकत मिले बहुत हैं जिनको बाप को याद करना आता नहीं शक्ल से पता पड़ जाता है और सब याद आएगा बाबा की याद ठहरेगी नहीं योग से ही बल मिलेगा याद से बड़ी खुशी और तंदरुस्ती रहेगी फिर दूसरे जनम में भी शरीर ऐसा तेजस्वी मिलेगा आत्मा प्योर तो शरीर भी प्योर मिलेगा कहेंगे यह 24 करेट गौल्ड है तो 24 करेट जेवर है इस समय सब 9 करेट बन गए हैं सतो प्रधान को 24 करेट कहेंगे, सतो को 22 यह बड़ी समझने की बाते हैं बाप समझाते हैं, पहले तो फोर्म भराना है तो पतापड़े कहां तक रिस्पान्स करते हैं? कितनी धरना की है? फिर यह भी आता है याद की यात्रा में रहते हैं तमोप्रधान से सतोप्रधान याद की यात्रा से बनना है वह हैं भक्ती की जिस्मानी यात्राईं यह है रूहानी यात्रा रूह यात्रा करती है उसमें रूह और जिस्म दोनों ही यात्रा करते हैं पतित पावन बाप को याद करने से ही आत्मा में तेज आता है। कोई जिग्यासू को जलवा आदी दिखाना है तो बाबा की प्रवेश्ता भी हो जाती है। माँ बाप दोनों ही मदद करते हैं। कहीं नौलेज की, कहीं योग की। बाप तो सदा विदे ही है। शरीर का भान है ही नहीं, तो बाप दोनों ताकत की मदद दे सकते हैं। योग नहीं होगा, तो ताकत मिलेगी कहां से। समझा जाता है यह योगी है या ज्यानी है योग के लिए दिन प्रति दिन नई नई बातें भी समझाते हैं आगे थोड़े ही यह समझाते थे अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो अब बाबा जोर से उठाते हैं जिससे भाई बेहन का समबंद भी हट जाए सिर्फ भाई द्रिस्टी रहे जाए, हम आत्मा भाई भाई हैं, यह बहुत उंची द्रिस्टी है, अन्त तक यह पुरुशार्थ चलना है, जब सतो प्रधान बन जाएंगे, तब यह शरीर छोड़ देंगे, इसलिए जितना हो सके, पुरुशार्थ को बढ़ाना है, बूढों के लिए और ही सहज है, अब हमको वापिस जरूर जाना है, जवानों को कभी ऐसे ख्यालात नहीं आएंगे, बूढे वानप्रस्थी रहते हैं, समझा जाता है, अब वापिस जाना है, तो यह सब ज्यान की बातें समझने हैं, जाड की वृधी भी होती रहती है, वृधी होते होते, सारा जाड तयार हो जाएगा, कांटों को बदल कर नया छोटा फूलों का जाड बनना है, नया बन फिर पुराना होना है, पहले जाड छोटा होगा, फिर बढ़ता जाएगा, वृधी होते होते, पिछाडी में कांटे बन जाते हैं, पहले होते हैं फूल, नाम ही है स्वर्ग, फ वहे खुश्बू, वहे ताकत नहीं रहती है, कांटे में खुश्बू नहीं होती, हलके हलके फूलों में भी खुश्बू नहीं होती, बाप बागवान भी है, तो खिवया भी है, सब की नाओ पार करते हैं, नाओ पार कैसे करते हैं, कहां ले जाते हैं, यह भी जो सयाने बच पुरुशार्थ भी नहीं करते हैं। पुरुशार्थ भी नहीं करते हैं। ऐसा हो नहीं सकता। तुम्हारे लिए नई दुनिया जरूर चाहिए। यह ड्रामा में नोंद है। इसलिए तुमको बहुत खुशी होनी चाहिए। मिर्वा मोत मलुका शिकार। ड्रामा नुसार सबको मरना ही है। तुम बच्चों को ड्रामा का ज्यान होने के कारण। तुम हिलते नहीं हो। साक्षी होकर देखते हो। रोने आदी की दरकार नहीं। समय पर शरीर तो छोड़ना ही होता है। आत्मा जानती है, हम दूसरा जनम, राजाई में लेंगे। मैं राजकुमार बनूंगा। आत्मा को पता है, तब तो यह शरीर छोड़ दूसरा लेती है। सर्प में भी आत्मा है ना। कहेंगे हम एक खाल छोड दूसरी लेते हैं। कभी तो वह भी शरीर छोड़ेंगे, फिर बच्चा बनेंगे। बच्चे तो पैदा होते हैं ना। पुनर जनम तो सब को लेना है। यह सब विचार सागर मन्थन करना होता है। सबसे मुख्य बात है, बाप को बहुत प्यार से याद करना है। जैसे बच्चे मा बाप को एकदम चटक जाते हैं, वैसे बहुत प्यार से बुद्धियोग दवारा बाप को एकदम चटक जाना चाहिए। अपने को देखना भी है कि हम कितनी धर्णा कर रहे हैं। नारद का मिसाल, भक्त जब तक ज्यान न उठाएं, तब तक देवता बनना सकें। यह सिर्फ लक्ष्मी को वरने की बात नहीं है, यह तो समझने की बात है। तुम बच्चे समझते हो, जब हम सतोप्रधान थे, तो विश्व पर राज्य करते थे। अब फिर सतोप्रधान बनने के लिए बाप को याद करना है। यह मेहनत कल्प कल्प, तुम यथा योग, यथा शक्ती करते ही आये हो। हर एक समझ सकते हैं, हम कहां तक किसको समझा सकते हैं। देहे अभिमान से हम कहां तक निकलते जा रहे हैं। मैं आत्मा एक शरिड़ छोड़ दूसरा लेती हूं। यह मेरे और्गंस हैं। हम सब पार्टधारी हैं। इस ड्रामा में यह बेहद का बड़ा नाटक है। उसमें नंबरवार सब एक्टर्स हैं। हम समझ सकते हैं इसमें कौन-कौन मुख्य एक्टर्स हैं। फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड ग्रेड कौन-कौन है? तुम बच्चे बाप दवारा ड्रामा के आदी मद्धे अंत को जान गए हो. रचाईता दवारा रचना की नौलेज मिलती है. रचाईता ही आकर अपना और रचना का राद समझाते हैं. यह उनका रत है, जिसमें प्रवेश कर आए हैं. कहेंगे, तब तो दो आत्माई हैं. यह भी कोमन बात है. पित्र खिलाते हैं, तो आत्मा आती है ना? आगे बहुत आते थे, उनसे पूछते थे, अभी तो तमोप्रधान हो गए हैं. कोई-कोई अभी बतलाते हैं, हम आगे जनम में फलाना था. फ्यूचर का को कोई नहीं बताते, पिछाडी का सुनाते हैं. सब पर तो कोई विश्वास नहीं करते. बाबा कहते हैं, मीठे बच्चे, अब तुमको श्यांत में रहना है. तुम जितना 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 ज्यान योग में मस्बूत होंगे, तो फिर पक्के सोलिड हो जाएंगे. अभी तो ब तुम इंसोल्वेंट, तुम खुद भी जानते हो भारत क्या था, अब क्या है. भूख मरना ही पड़ेगा, अनाज पानी आदी कुछ नहीं मिलेगा. कहां बाड होती रहेगी, तो कहां पानी की बूंद नहीं होगी. इस समय दुख के बादल हैं, सत्युग में सुख के और किसको भी पता नहीं है, बैज पर भी समझाना बहुत अच्छा है. वह लोकिक हद का बाप, यह पार लोकिक बेहद का बाप, यह बाप एक ही बार संगम पर बेहद का वर्सा देते हैं, नई दुनिया बन जाती है. यह है आईरन एजड, फिर गॉल्डन एज जरूर बनन है, तुम अभी संगम पर हो, दिल साफ, मुराद हासिल, रोज अपने से पूछो, खराब काम तो नहीं किया, किसके लिए अंदर विकारी ख्यालात तो नहीं आए, अपनी मस्ती में रहे, यह जर्मुई जग्मुई में टाइम गवाया, बाप का फर्मान है, मामे कम याद कर अगर याद नहीं करते, तो ना फर्मान बरदार हो जाते हैं, अच्छा, मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रती, मात पिता, बाप, दादा का याद प्यार, और गुड मॉर्निंग, रुहानी बाप की, रुहानी बच्चों को नमस्ते, रुहानी बच्चों की, रुहानी बाप, दादा को, नमस्ते, नमस्ते, गुड मॉर्निंग, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया, धारणा के लिए मुख्य सार, पहला पॉइंट, ज्यान योग की मस्ती में रहना है, दिल साफ रखनी है, जर्मुई जग्मुई, अर्थात व्यर्थ चिंतन में, अपना समय नहीं गवाना है, दूसरा, हम आत्मा भाई-भाई हैं, अब वापिस घर जाना है, यह अभ्यास पक्का करना है, विदेही बन स्वधर्म में स्थित हो, बाप को याद करना है, आज का वर्दान, स्वस्वरूप और बाप के सत्य स्वरूप को पहचान, सत्यता की शक्ती धरन करने दिव्यता संपन्न भव, स्वस्वरूप और बाप के सत्य स्वरूप को पहचान, सत्यता की शक्ती धरन करने वाले दिव्यता संपन्न भव, बाबा ने कहा, जो बच्चे अपने स्वस्वरूप को, वो बाप के सत्य परीचे को यथार्थ जान लेते हैं, और उसी स्थ्यता की शक्ति आ जाती है। तो समस्याएं सहज ही भाग जाएंगी सकाश देने की सेवा करो तो समस्याएं सहज ही भाग जाएंगी ओम शान्ती अब सुनते हैं आज की अव्यक्त मूरली इसके लिए उपर दिये गए बोक्स पर क्लिक करें अबस्याएं